नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का technical government job all over India पर। दोस्तों, Punjab में न्यू रिक्रूटमेंट आई हुई है Punjab Food Supply डिपार्टमेंट की तरफ से। दो अलग अलग नोटिस है। फर्स्ट नोटिस के लिए कुछ और एलिजिबिलिटी है, सेकंड नोटिस के लिए कुछ और एलिजिबिलिटी है। तो सारा मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी, वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, बेल बटन ज़रूर दबाइए, इससे आपको फ्री में नोटिफिकेशन आ जाएगा जब भी मैं कोई नई जानकारी डालूंगी। चलिए अब बात कर लेते हैं रिक्रूटमेंट की। वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, तब जाके पता चलेगा आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है।
सबसे पहले बात कर लेते हैं पोस्ट कौन कौन सी जगह के लिए है। मेंबर की पोस्ट है फरीदकोट के लिए, फतेहगढ़ फतेहगढ़ साहिब, गुरदासपुर, जलंधर, लुधियाना, लुधियाना के लिए दो दो जगह पे है, मानसा, नवांशहर, पटियाला, रोपड़, संगरूर, मोगा में दो जगह पे है और गुरदासपुर में भी दो जगह पे है। उसके बाद होशियारपुर, बठिंडा, पटियाला, ठीक है, इन इन जगह पे ये वैकेंसीज निकली हुई है। अब मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। ये फॉर्म फिलअप करके आपने भेजना है उनके एड्रेस पर। एड्रेस भी मैं आपको बता दूंगी। ये देखिए, साथ में वन थाउजेंड रुपीज़ का जो डीडी लगेगा, यानी कि डिमांड ड्राफ्ट इनके नाम से Punjab state consumer disputes commission की तरफ से। तो इसके इस एड्रेस पे आपने भेज देना है। लास्ट डेट है जो अप्लाई करने के लिए पच्चीस जनवरी दो हज़ार उन्नीस शाम को पाँच बजे तक आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। और इसके सारी डिटेल्स भी आपको इनके ऑफिशियल साइट पे मिल जाएगी, जिसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। रिटन टेस्ट होगा पहले। रिटन टेस्ट में दो पेपर होंगे आपके। फर्स्ट आप देख सकते हैं जनरल नॉलेज का है एंड करंट अफेयर्स का रहेगा और ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, ये हंड्रेड मार्क्स का रहेगा। दो घंटे का ये टेस्ट होगा। उसके बाद पेपर टू है, जिसमें देखिए one essay on topic chosen topic दिए जाएंगे, उसमें आपको ऐसे लिखना है, डिस्क्रिप्टिव टाइप होगा, ये हंड्रेड मार्क्स का होगा, तीन घंटे के लिए होगा। अब मैं आपको बता देती हूँ एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, कैसे और कौन अप्लाई कर सकता है। क्वालिफिकेशन एक तो आपकी जो टेंथ है वो पंजाबी सब्जेक्ट के साथ पास आउट होनी चाहिए और एज लिमिट यहाँ पे 65 इयर्स तक भी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे इन्होंने मेन डिटेल्स में देखिए बैचलर डिग्री मांगी हुई है, अगर आपने रिकॉग्नाइज बोर्ड से की हुई है तो आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। साथ में यहाँ पे एक्सपीरियंस मांगा हुआ है law, commerce, economics, accountancy industry या फिर पब्लिक अफेयर्स और एडमिनिस्ट्रेशन में अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, इनमें से किसी भी फील्ड में आपको 10 साल का एक्सपीरियंस है, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद
अब देख लेते हैं सेकंड नोटिस के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है, कौन कौन अप्लाई कर सकता है। डिटेल्स में मैं आपको बता देती हूँ।
वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, नहीं तो आपको पता नहीं चल पाएगा कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, आपका एग्जाम रहेगा जिसमें जनरल नॉलेज और करंट अफेयर्स से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट रहेगा आपका, ठीक है।
हंड्रेड मार्क्स की होंगे, दो घंटे का टेस्ट होगा। और जो सेकंड पेपर होगा उसमें आपको एक टॉपिक दिया जाएगा, ऐसे आपने राइट डाउन करना है, उसके लिए डिस्क्रिप्टिव टाइप वो रहेगा, ठीक है। हंड्रेड मार्क्स का तीन घंटे में आपने कंप्लीट करना है। अब मैं आपको डिटेल्स में बताती हूँ क्वालिफिकेशन क्या क्या रहेगी और कौन कौन अप्लाई कर सकता है और पोस्ट कौन कौन सी रहेगी। तो आपकी जो टेंथ है वो देखिए पंजाबी सब्जेक्ट के साथ पास आउट होनी चाहिए। अगर आपने पंजाबी सब्जेक्ट के साथ टेंथ पास आउट की हुई है तो आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। ये फॉर्म जो अटैच किया हुआ है इसको डाउनलोड करके फिलअप करके भेजना है। जो पहले नोटिस आया था वो मेंबर की पोस्ट के लिए था, अब ये नया नोटिस है, ये प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए है, जिसमें टोटल इलेवन वैकेंसीज है। अगर आपके पास आपने ग्रेजुएशन की हुई है किसी भी स्ट्रीम में और आपके पास एक्सपीरियंस है पाँच साल का, तो आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। ये मेंशन एड्रेस है जहाँ पे आपको फिलअप करके डॉक्यूमेंट भेजने हैं। तो वीडियो को देखने के लिए थैंक यू।